हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Vivo V23 और Vivo V23 Pro के बारे में। और आज हम बात करेंगे इसके ऐप क्लोनर के बारे में कि आप लोग के फ़ोन में अगर ऐप क्लोनर काम नहीं कर रहा तो कैसे आप लोग उसको फिक्स करेंगे। ओके सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। वैसे काफ़ी रेयर प्रॉब्लम आती है ऐप क्लोनर में कि काम ना करे, बट ज़्यादातर केसेस में क्या देखा है हमने कि यहाँ पे डाउट आप लोग के ज़्यादा रहता है। तो मैं आप लोग के एक डाउट भी यहाँ पे क्लियर करूँगा क्लियर करूँगा। तो हमने यहाँ पे सर्च बार पे क्लोन सर्च करा, ऐप क्लोन आ गया, इस पर क्लिक कर दिया हमने। अब देखिए यहाँ पे सिर्फ एक ही ऐप शो कर रहा है, ठीक है ना। अब हम देखिए सभी ऐप्स का क्लोन नहीं बना सकते, ठीक है। हम अपने फ़ोन में ऐसे ही ऐप्स को डबल यूज़ कर सकते जो कि उस ऐप में अवेलेबल होगा। जैसे फॉर एग्जांपल फेसबुक, ज़्यादातर ऐप्स हमने ऐसा देखा जो कि सोशल मीडिया से रिलेटेड रहती है, उन ऐप्स को हम अपने फ़ोन में डबल डबल यूज़ कर सकते हैं। बट जितनी ऐप्स आप लोग के फ़ोन में होगी, अगर मान के चलिए जितनी भी ऐप्स होगी जिसमें जो शो कर रहा है यहाँ पे, सिर्फ उन्हीं को आप लोग डबल यूज़ कर सकते, बाकी को यूज़ नहीं कर सकते। एंड अगर आप लोग के फ़ोन में ऐप क्लोनर काम नहीं कर रहा तो इसको फिक्स करने का बहुत आसान तरीका है। आ, आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, या फिर सिस्टम में कोई बग होगा सिस्टम अपडेट करके भी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, या फिर आप लोग क्या करेंगे यहाँ पे सर्च बार पे रीसेट सर्च करें और यहाँ पे हमें जो ऑल सेटिंग्स रहती है इसको रीसेट कर देना है। अगर कोई भी गलत एक्टिविटी ऐप क्लोनर में हुई होगी तो वो फिक्स हो जाएगी, बट यहाँ तक तो मुझे लगता नहीं कि नौबत आएगी, क्योंकि ऐप क्लोनर में ज़्यादातर लोग के डाउट्स रहते हैं, रेयर केस ही रहता है जिसमें प्रॉब्लम आए कि ऐप क्लोनर काम ना करे, बाकी काम हमेशा करता है। अगर रेयर केस आगे आप लोग के साथ काम नहीं कर रहा तो डेफिनेटली सॉफ्टवेयर अपडेट करें, प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट फिक्स होगी। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.